दुनिया का हर व्यक्ति अपने बच्चों को लेकर टैंशन में रहता है कि वो पढ़ाई कर ले उसका बच्चा मेनत से पड़े लेकिन टीवी की दुनिया के ये पांच बच्चे उन्हें पढ़ने नहीं देते कार्टून चैनलों पर आने वाले कार्टून बच्चों में इतने लोग प्रिय है कि वो इनको देखे बिना खाना तक नहीं खाते आज हम कार्टून की दुनिया के कालप्रिक पात्रों के बारे में बता रहे हैं जो किसी बच्चे को टीवी की दुनिया से बाहर नहीं निकलने देना चाते काटून की दुनिया के कालप्रिक पात्र सबसे पहले आता है छोटा भीम काटून की दुनिया का छोटा भीम हर बच्चे की जुवान पर रहता है यह इतना परसिद है कि हर बच्चे की जुबान से इसकी काहनी सुनने को मिल जाती है लंच बोक्स, स्कूल बैग, बच्चों की टी-शिर्ट जैसे बच्चों की इस्तमाल होने वाली हर चीज पर इसकी फोटो असानी से देखी जा सकती है चोटे भीम के किरदार के रचईता रजीव शुकला है बच्चों के बीच सबसे पसंद किया जाने वाला काटून डोरेमोन में नोबिता नामक पातर के शरारती अंदाज को तो आपने भी अपने बच्चों के साथ देखा होगा उसकी हरकते जितना हसाती है उससे ज़्यादा भी उसकी अवाज गुद गुद आती है नमबर तीन सिजुका डोरेमोन काटून सीरिस का ही दूसरा महतबपूर्ण पातर सिजुका है नमबर चार जियान जियान भी किसी से कम नहीं है यह भी doremon cartoon का ही इस्सा है नमबर पांच doremon doremon cartoon का मुखे किरदार doremon मूल रूप से जापानी cartoon है doremon को हिंदिय नुवाद करके भारत में परसारित किया जाता है अवाजों के भारतीय जादुगर अपनी अवाज की जादुसे बच्चों को खुद से जोडते है काटून का बच्चों पर बहुत गहरा असर पड़ता है समय समय पर इस परपाबंदी के लिए वाज़े उठती रहती है काटून के पातर बच्चों को इतना परभावित करते हैं कि वो पढ़ने लिखने से दूर हो जाते है बच्चों के कोमन दिमाग पर भी इसका असर पड़ता है 2013 में बांगला देश ने डोरेमोन परपावंदी लगा दी गई थी इसके साथ ही 50 से अधिक देशों में ऐसे काटून परपावंदी है ये जुठे पातर टीवी पर सारा दिन आते रहते हैं जिसे देखने के लिए बच्चे टीवी से चिपके रहते हैं ये है काटून के दुनिया के कालपनिक पातर बच्चों के विशेशग्या मानते है कि काटून का बच्चों पर लंबे समय तक असर रहता है जो बच्चों के मानसिक विकास के लिए घातक है बच्चों की ऐसी स्थिती के लिए सिर्फ काटून चलनों को दोश देना ठीक नहीं है माप बाप भी उतने ही जिमेदार है समय की कमी और बच्चों के जंजट से बचने के लिए माप बच्चों को काटून के चलनों की आदत लगा देते है दोस्तों कमेंड में जुरूर बताईएगा कि आपके बच्पन का सबसे अच्छक और फेवरेट काटून कौन सा था और वीडियो देखने के लिए ब्लीज में चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें और बल आइकन दबा करके आने वाली वीडियो का नौटिफिकेशन पाएए